आज देश के संसर में बजट पेश किया है और मेरा साफ मानना है और हमारे पार्टी का पश्ट मानना है कि ये बजट नहीं था बल्कि देश का सेल था देश नर्मान के लिए कोई बजट नहीं बल्कि ये देश बेचने का बजट था लोग सब लोग जानते हैं पहले रेलवे को बेचा एर इंडिया को बेचा भारत पेट्रोलियम को बेचा गया टरह टरह की संस्थानों के संपत्यों को बेचा गया और ये पूरी तरीके से जितने परिष्थ गैस पाइपलाइन है स्टेडियम है सडक मार्ग है वैर हाउसेज है जो संपतिया रहे उसको और बेचने की पूर जोर तरीके से पैयारी की जादी है आम नागरिकों का कमर तोर दिया गया है और केवल कुछ चंद लोगों का ही इस बजट में ख्याल रखने का काम भारत सरकार ने किया है आप देखे होंगे कि बिहार में ड Witल इंजन की सरकार है रहे हम दों लोग कई एक बजट बिहार का देक्क लिया है भारत सरकार का देख लिए कि बिहार की लिए उन लोगों ने क्या कि व हार को पूरी तरीके से ठागने का काम किया गया है और अदबुद है जब बिहार को कुछ नहीं मिल रहा था तो बिहार जो जीते वें 49 अंचाद है वो टेबल थप थपा रहे थे बिहार को एक भी इंफरसक्षर के लिए कुछ नहीं मिला कोई विशेश पाकेज नहीं नहीं का लेकिन काम ऐसा है यह कोई योजना के तहएत या कोई अलग व्यार को देखते वह अगर कोई प्लानिंग अगर की गई होती तो शायर्त आप लोगों को हम लोगों को खुशी होतीं लेकिन विहार को पूरी थरीके से अग्नौर किया गया हम तो बिहार के मुख्यमंत्री से पूछते रहेंगे कि केवल हाथी हिलाएंगे या बताएं कि बिहार को इस बजट से क्या मिला बिहार में डबल इंजन की सरकार है तो क्या दिख रहा है अलग क्या आपको विशेश तोर पे बिहार को मदद मिली सहयोग पूरी तरीके से बिहार के साथ जो है सौतेला वेवहार किया गया और केंद्र सरकार लगतार जो है कि यह कहती रही है कि 2022 तक जो है किसानों का आए दुगुना करेंगे लेकिन 2020 में भिकारी बनाने की तैयारी केंद्र सरकार ने विशेश बिल के माध्यम से कर दिया विहार की क्या देनी स्थिती है यह आप सब लोगों को पता है धान के खरीद को लेकर के या जिस प्रकार से अलग विशेश अतरिक बोज डीजल पर बढ़ाया गया है टाइक्स बढ़ाया गया आम लोगों पर यह सब लोग हम लोग देख रहे हैं मुक्यमंत्री खामोश क्यों है इस बजट के आने के बाद यह समझ में नहीं आना खामोशी शाद इसलिए है क्योंकि उनके पास बोलने के लिए कुछ नहीं है कि बिहार को कि इस डबल इंजिन्ट की सरकार ने क्या दिया ना कोई कारखाना ना कोई उद्द्यों ना रोजगार की चर्चा ना इंफ्रस्रक्ट्रक्शर की बातें कोई यह ना अग्रिकल्चर में कोई एक ऐसा सेक्टर नहीं जहां बिहार को कुछ मिला हूँ आप लोग याद किजिए वो दौर जब लालु जी रेल मंत्री वाक तर इसमें तो रेलवे गाय भी हो गया रेलवे को इसलिए गाय प्या गया क्योंकि यह लोग लालु जी की तुलना नहीं कर सकते था जिस प्रकार से आदरने लालु जी लालु जी ने ायता जब हर साल किराय कम किया अप यहीं बिहार को लालु जी तीनचार कारखाने रेलवे को दिल्ए उस समय बिहार को देने का काम किया आजई कहा है कि क्या मिल रहा है बिहार को और वो तब था जब यहां बीजेपी और एंडिये की सरकार थी बिना पक्षपात किये हुए विशेश पैकेट एक लाग पचीस हजार करोर का भी यूपिय की समय में बिहार को लालू जी ने दिद्रूआने का काम किया और हम लोग सब लोग पूछ रहें कि क्या मिल रहे है विषार को उन्हूंकुरिश सांसत जीत करके गये हैं किवल ताली पीटने गये यह बीए कि लिए आवाज उठाने गये और दूर्भाग है जो लोग भी जीत करके थाली भी टेबल पटकाने का काम कर रहे हैं लेकिन पु और पूरी तरीके से उन पर जो है बत्रिक बोज डालने की तैयारी के इंद्र सरकाने की हैं